हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Priyanka Creation Official में। आज हमने ये दस इंच की माता रानी की ड्रेस बनाई है और ये हमने पटका बनाया है। इस पर हमने ये लेस लगाई है। ये बहुत आसान तरीके से बनाई गई है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे, हेल्पफुल लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चलिए इस ड्रेस को बनाना स्टार्ट करते हैं। ड्रेस बनाने के लिए हमने कपड़ा ले लिया है और इसी कलर का हमने ये अस्तर ले लिया है। इस कपड़े की लंबाई हमने ली है सोलह इंच और चौड़ाई हमने ली है सात इंच। अब हम इसे इस तरह से पहले उल्टा कर लेंगे। उल्टा करने के बाद इसमें हम तीन तरफ सिलाई लगा देंगे इस तरीके से। इस तरह से हमने ये तीनों तरफ सिलाई लगा ली। अब हम इसे सीधा कर लेंगे इस तरह से। और सीधा करने के बाद फिर से तीनों कोनों पर जहाँ हमने सिलाई लगाई है वहाँ पर ऊपर से सिलाई लगाएंगे इस तरह से। पहले हमने एक साथ कर लिया और अब इसमें सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगा दी हमने। हमने ये लेस के पीस कट कर लिए हैं इसके बराबर के। इसे हम लेस को इस तरह से लगाएंगे। आप किसी भी तरह से लगा सकते हैं लेस को, लेकिन हमने यहाँ पर ये इस तरह से लगाया जहाँ तक कि लटक जो लटकन आ रही है इसकी, जहाँ तक लटक के आ रही है उसके नीचे से हमने ये लेस को लगाया इस तरह से। और जहाँ जहाँ पे हमने ये लेस लगाई है वहाँ पर हम इस चौक से निशान लगा लेंगे इस तरीके से। सेकंड वाली लाइन इधर आएगी और थर्ड वाली लाइन इधर आएगी। ये निशान हमने इसलिए लगाया ताकि हम इस यहाँ पर इसके ऊपर ही सिल देंगे, निशान के ऊपर ही। अब इस तरह से पहले हम फर्स्ट वाली लाइन सिल देंगे। ये हमने सिल ली। अब दूसरी वाली लाइन को सिल देंगे। अब थर्ड वाली सिल देंगे।
ये हमने यहाँ पर सिल ली। अब हम क्या करेंगे, इसको साइड से लॉक करेंगे। ये हमने टिश्यू रिबन ले लिया, इसे हम इस तरह से यहाँ से लॉक कर देंगे। इस तरह से हम इसे नीचे तक सिल देंगे। और ऐसे ही हम दूसरी तरफ भी सिलेंगे। हमने सिल लिया। अब हम यहाँ पर इस तरह से प्लेट्स बनाएंगे। इस तरह से एक साथ प्लेट्स बना लेनी है और जो प्लेट्स की लंबाई आएगी वो आएगी यहाँ पर हम साढ़े चार इंच लेंगे। यहाँ पर हम इन्हें सिल लेंगे प्लेट्स को। ये हमने यहाँ पर सिल लिया। अब हम ये कपड़ा लेंगे और इसे हम इस तरह से फोल्ड करेंगे। एक बार आगे की तरफ से फोल्ड कर लेंगे इस तरह से और यहाँ पर हम पीछे की तरफ सिल देंगे। पहले हम यहाँ लॉक लगा लेंगे इसमें और लॉक करने के बाद इसे इस तरह से सिल देंगे। ये हमने यहाँ पे सिल दिया और इसे भी हम लॉक कर लेंगे। लॉक हम इसलिए करते हैं ताकि हमारा धागा जो है वहाँ से निकले नहीं, तो हमारी वहाँ से सिलाई निकलती नहीं है लॉक करने के बाद। अब हम इसे इस तरह से सीधा करेंगे। और यहाँ पर ये डोरी डाल लेंगे और फिर इसे इस तरह से ऊपर की तरफ करके यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। यहाँ पे हमने पहले लॉक किया और यहाँ सारे में सिलाई लगा देंगे।
ये लहंगा बन गया है माता रानी का। अब हम पटका बनाएँगे। पटका बनाने के लिए हमने ये कपड़ा और अस्तर दोनों चीज़ ले ली है। इसकी लंबाई हमने ली है पंद्रह इंच, साढ़े पंद्रह इंच और इसकी चौड़ाई हमने ली है ढाई इंच। अब पहले हम इसे फोल्ड करेंगे। पहले हम इसे इस तरह से उल्टा कर लेंगे। उल्टा करके इसे इस तरह से हाफ पार्ट में फोल्ड कर लेंगे इस तरह से। और जिस साइड से बंद है उस साइड से हम थोड़ा थोड़ा सा इस तरह से कट कर देंगे ताकि पटके वाली शेप आ जाए, बीच में से पतला और साइडों से मोटा। अब हम इसे इस तरह से सिलेंगे। बस इसे एक साइड से खुला छोड़ेंगे, चौड़ाई वाली साइड से, बाकी तीन साइड सिल देंगे। हमने यहाँ पर तीनों साइड सिल दी। अब सीधा कर लेंगे इसे। सीधा करने के बाद आप चाहें तो इसमें सारी साइड से सिलाई लगा सकते हैं। जहाँ से ये खुला हुआ पार्ट है वहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे इस तरह से बंद करके। हमने यहाँ पर सारी तरफ सिलाई नहीं लगाई है। अब इस तरह से हम यहाँ पर लेस सिल लेंगे। ऐसे हम दूसरी तरफ भी सिलेंगे। ये हमने यहाँ पर सिल लिया। अब ये टिश्यू रिबन लेंगे और इसमें चारों तरफ सिल देंगे टिश्यू रिबन को।
अब इस तरह से चारों साइड सिल देंगे। हमने ये चारों साइड टिश्यू रिबन सिल दिया। ये देखने में कुछ इस तरह से दिखेगा। पटका बनकर रेडी है। ये माता रानी की ड्रेस और ये पटका वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।